यही दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे SSC gd का जो आपका Exam है उसमें आपको कितने Question सही करने चाहिए, कितने Question का आपका टारगेट होना चाहिए। राज्य भाई बताऊंगा, अगर आप इस राज्य से हो तो आपको इतने Question का टारगेट रखना ही चाहिए, इससे कम हुआ तो फिर आपका नहीं हो पाएगा, ऐसे मैं बताऊंगा। ठीक है, राज्य भाई बताऊंगा, देख लो कि कितना टारगेट आपका Exam में होना चाहिए। जब आप Exam देने जाओ तो आपका इतना टारगेट Question करने का होना चाहिए। ठीक है, आप सबको अपनी Exam डेट, अपनी Exam सिटी और शिफ्ट पता चल गई होगी कब है आपका Exam. आपने अपने अपने स्टेटस देख लिए होंगे सभी ने, और आपको तैयारी में आपको अब डबल ध्यान लगा देना। अगर आप 10 घंटे पढ़ते हो तो आप, आपको 12, 13, 14 घंटे कर देने हैं पढ़ाई के। अभी आपका समय है mock test, previous year question पढ़ने का और जो आपने पढ़ा हुआ है उसको रिवीजन करने का, ये आपका भी समय है। दिन में आपको 3 से 4 मॉक टेस्ट लगाने चाहिए और मुझे जरूर कमेंट करके बताना है आप सबने, आपने सबने अपने अपने मॉक टेस्ट के स्कोर बताने हैं कि मैं इस राज्य से हूं, मेरी ये वाली कास्ट है और मेरे इतने मॉक टेस्ट में घर पर नंबर आ रहे हैं, जरूर सही बताना। ठीक है, सबको कसम है, ठीक है, अपनी तैयारी की जो कमेंट में अपने मार्क्स ना बताएं, मेरे को जरूर बताना, मुझे भी लगे जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, जो मेरे भाई हैं, उनकी तैयारी कितनी है, जरूर कमेंट करके बताना। चलो आपको बताते हैं कि किस राज्य में कितने Question आपको बचा सकते हैं, आपको जॉब दिला सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो मैं बताऊंगा इससे कम आपका टारगेट नहीं होना चाहिए। ठीक है, सबसे पहले अभी सभी लड़के जाओ कमेंट में बताओ अपने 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 राज्य के अपने अपने मॉक टेस्ट के। अगर आप मॉक टेस्ट नहीं लगाते हो तो मत बताना। ठीक है, चलो दोस्तों, दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपकी तैयारी अच्छी होनी चाहिए, उसके लिए प्रीवियस ईयर Question पढ़ लो। देखिए मॉक टेस्ट आपका अभी क्या काम होना चाहिए, mock test, previous year question और जो पढ़ा हुआ है उसको रिवीजन। अगर आपके पास अभी प्रीवियस ईयर Question नहीं है तो मैं आपको दिला देता हूं, आप 2 दिन में ही उनको तैयार कर लोगे। लगभग 6000 Question है हमारे, जिस भी भाई को चाहिए। देखिए हमारे 6000 Question है, प्रीवियस ईयर Question है, हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएंगे, पीडीएफ है। जिस भी भाई को बहन को चाहिए इस नंबर पर मुझे मैसेज कर सकता है। आपको व्हाट्सएप पे मैसेज करना है कि मुझे एसएससी के Question चाहिए, आपको पीडीएफ के थ्रू मिल जाएंगे 89 रुपीज में। ठीक है, जिस भी भाई को चाहिए मैसेज कीजिए। प्रीवियस ईयर Question है, मतलब कि जो पिछले Question है, पिछले Exam के Question है वो मिलेंगे, जो पिछले वर्ष 2021-23 में हुआ था, चौबीस, अ, तेईस, बाईस, तेईस में जो Exam हुआ था उसके प्रीवियस Question, ठीक है, वो ले लो जिसको भी चाहिए। चलो आपको बताते हैं कि कितने Question किस राज्य से आप, अ, हो तो कितने Question करने चाहिए। देखिए दोस्तों, इससे कम नहीं होने चाहिए। अगर आपके इससे ज्यादा आ रहे हैं तो अच्छी बात है, इससे कम हुए तो फिर मुश्किल है, सच बात है, फिर मुश्किल है, मैं आपको बता रहा हूं। देखिए दोस्तों, जो ओबीसी वाले हैं, एससी वाले हैं, एसटी वाले हैं, वो जो मैं बताऊंगा इससे अपने 3 या 4 Question कम रखना। मैं जनरल वालों का बताऊंगा, आप 3 से 4 Question कम रखना, क्योंकि आजकल सब एक बराबर है, सब अपनी तैयारी 100% देते हैं और कंपटीशन सबको देते हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों, मैं पहले राज्य का नाम लेता हूं, जम्मू कश्मीर, सिक्किम, गुजरात और असम से अगर आप हो, जनरल वालों को बता रहा हूं, ओबीसी वाले, एससी वाले, एसटी वाले 3 या 4 Question कम रख लेना। 47 और 49 के बीच अगर आपके मॉक टेस्ट घर पर आ रहे हैं, इतने Question आप सही कर रहे हो, Question बता रहा हूं, स्कोर नहीं बता रहा हूं, अगर इतने Question कर रहे हो तो मैं आपको बता दूं आपका काफी अच्छा Exam होगा और आपका सिलेक्शन हो सकता है। इतना आपका होना चाहिए। अगर इससे कम आ रहा है तो आप थोड़ी सी कर लो, अभी अगर समय है तो कर लो।
मॉक टेस्ट लगाइए दिन में तीन या चार, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ लो, हमारे पढ़ लो, या अगर आपके पास है वो पढ़ लो, ठीक है। तो तैयारी करो अगर इससे कम आ रहे हैं इन राज्यों से हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और दोस्तों वेस्ट बंगाल, अगर आप इन राज्यों से जनरल वाले हो, ओबीसी वाले, एससी एसटी वाले कम रखना तीन या चार क्वेश्चन। देखिए 52 से लेकर 54 के बीच अगर आपका क्वेश्चन सही हो रहा है, इतना क्वेश्चन सही कर रहे हो आप, तो आपका अच्छा चल रहा है तैयारी, आपका तैयारी अच्छा है, Exam आपका जो Exam डेट आपकी जो है उसमें आप अच्छा कर आओगे, ठीक है। अगर कम आ रहे हैं, अगर आपका अच्छा स्कोर है तो आप अभी भी मॉक टेस्ट लगाइए, खुश नहीं होना है, मॉक टेस्ट लगाना है, पढ़ाई करनी है। मॉक टेस्ट लगाने है दिन में तीन या चार, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ने है, जो भी आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, अभी नहीं है तो हमारे ले लो, क्या पता उससे भी अच्छा स्कोर हो जाए, और जो पढ़ा हुआ उसको रिवीजन करना है, ठीक है, इन राज्य से हो, ठीक है। उसका मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, सॉरी दिल्ली, दिल्ली और हरियाणा और हरियाणा, ठीक है, और महाराष्ट्र, अगर आप इन राज्यों से हो, जनरल कैटेगरी है, तो आपके 56 से लेके 58 के बीच क्वेश्चन अगर मॉक टेस्ट में सही हो रहे हैं तो काफी अच्छा तैयारी आपका, गुड, ठीक है। अगर नहीं हो रहे हैं तो फिर अभी भी समय है, मॉक टेस्ट लगाइए, आप अच्छी तैयारी कीजिए। और अगर ओबीसी एससी एसटी वाले हो तो तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन कम रखना। उसके बाद अगर आप बिहार से हो, राजस्थान से हो, उत्तर प्रदेश से हो, तो आपके देखिए मैं नॉर्मल बता रहा हूं, लड़कियों का नहीं बता रहा, लड़कियों का मैं अलग वीडियो बना दूंगा। देखिए राज्यों से आ रहे हो, मैं आपको बता दूं कंपटीशन काफी होता है इन राज्यों में। 63 से लेकर 65 तक अगर आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं, ये नॉर्मल बता रहा हूं, आपका इससे ज्यादा ही होना चाहिए, इससे कम है तो डूब ले, मतलब काम गड़बड़ी है, फिर मुश्किल है आपका, ठीक है। इतना है तो आप अपनी तैयारी रखो। अगर ओबीसी एससी हो तो इससे कम आ रहा है तो आपकी तैयारी काफी अच्छी है, ठीक है। इससे जो मैंने बताया क्वेश्चन, इससे कम नहीं होने चाहिए, ठीक है दोस्तों।